नमस्कार साथियों, जन्व दिन की हर्दिक सुपका बनाय उन दोस्तों के लिए जिनका जन्व दिवास है तो आज मैं चर्चा करने वाला हूँ, इन्वेंचर ग्रोथ एंड सिक्रेटी इस लिमिटेट पर है इसका सेर प्राइस डाउन होना के पीछे वज़ा कि इसका रिजल्ट निगेटिव में आया है तो देख सकते हैं दोस्तों, सेप्टेमर दौईर्ट चोविस का रिजल्ट जो कि 15.09 करोड का सेल्स किया और एक्सपेंस जादा है हो गया, 16.08 करोड का जिसके वज़े से ओपरेटिंग प्रोफिट माइनस में एक दसमलाव साथ नौ करोड का हुआ अधर इंकम निरन में लाग का है इंट्रेस्ट एक करोड चोविस लाग का है एक बात ध्यान रखने वाली बात है कि जो इंट्रेस्ट इस बार ये पेड की है तो हो सकता है कि नेक्स्ट क्वार्टर में इसका इंट्रेस्ट ना के बरावर डिप्रीसियेशन एगारा लाग का है और प्रोफिट फॉर टैक्स माइनस में है दो करोड पंदर लाग का नेट प्रोफिट माइनस में एक दसमलाव छे चार करोड का जिसके वज़े से EPS माइनस में दो पैसा है अब एक बात गौर करने वाली है कि screener.in website में इसका current price दो रूपिया 21 पैसा चल रहा है और book value दो रूपिया 62 पैसे है यह थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है इसका ROC और ROE share price के अनुसा ठीक ही है मेरा मानना है stop P 14 का है जो कि यह भी सही है मेरे idea अनुसा बाकि investment अपने बुद्धिविवे का अनुसार और सूजबुच का अनुसार ही करिए दोस्तों bseindia.com वेबसाइट का नाम है इस पर इस share का price 2.21 पैसे जो कि 5 पैसे पलस में पिछले trading day में देखा गया है और announcement 31.10.2024 का ही है जो कि यह news paper publication है तो किसका the result का बाकि bulk dealing तो 38.2024 का है जो कि buy किया गया है तीरपन लाग पचात्तर जार क्वांटिटी रेट दो रूपए 47 पैसे के हिसाब से यह पुराना ही है update news और delivery percentage जो देखा जा रहा है वो 75.38% है क्योंकि quantity traded ही 3,50,647 जबकि delivery में उठाया गया 2,64,314 अब देखते हैं nseindia.com पे इसका share का share price दो रूपए 22 पैसे पे चल रही है और यहाँ पर delivery percentage उससे भी बेहतर है यानि कि BAC exchange से भी बेहतर रहा जो कि 82.26% का delivery है तो काफी अच्छा है इसमें delivery में उठाया जा रहा है इस share को इस company के share को तो यह ध्यान रखने वाली बात है future के लिए हो सकता है कि यह सिरद कुछ अच्छा ही करने वाली है बाकी investment अपने बुद्धिविय का अनुसार और सुझबुझ का अनुसार ही करिए दोस्तो मैं वीडियो बनाता हूँ only one knowledge purpose अब तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद साथियों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए श्टॉक के साथ में तब तक लिए नमस्कार करिए